दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों की मनोभावनाओं के प्रतिकूल है। इस तरह के प्रश्न आपकी परीक्षाओं में निबंध लेखन के रूप में आ सकते हैं कि आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों की मनोभावनाएँ जो उनकी विचारधारा है उसके प्रतिकूल है। तो इस विषय पर आप निबंध किस प्रकार लिख पाएंगे, यहाँ पर नमूने के तौर पर बात की जा रही है। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। तो शुरुआत करते हैं। देखिए, आप लिखिएगा लेख में, आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों की मनोभावनाओं के प्रतिकूल है। यह एक ऐसा विषय है जो कि आज की शिक्षा के क्षेत्र में बहस का विषय बना हुआ है। इस विषय के दो पहलू हैं। एक, आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों को कैसे प्रभावित करती है, और दूसरा, यह प्रभाव सकारात्मक है या नकारात्मक है, इस विषय पर बात करने चल रहे हैं। तो नकारात्मक प्रभाव क्या-क्या है? सबसे पहले है अत्यधिक दबाव। आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों पर अत्यधिक दबाव डालती है। उन्हें लगातार परीक्षाओं और प्रतियोगिताओं का सामना करना पड़ता है, जिससे वे चिंतित, तनावग्रस्त और अवसादग्रस्त हो सकते हैं। रचनात्मकता का दमन। आधुनिक शिक्षा पद्धति आधुनिक शिक्षा पद्धति रचनात्मकता को दबा सकती है। छात्रों को एक निश्चित पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम का पालन करना पड़ता है और उन्हें अपनी सोच और कल्पना का उपयोग करने के लिए बहुत कम अवसर मिलते हैं। जो भी पाठ्यक्रम होता है उसी के अनुसार उनको पढ़ना पड़ता है। असमानता। आधुनिक शिक्षा पद्धति सभी छात्रों के लिए समान नहीं है। गरीब और वंचित छात्रों को अक्सर अच्छी शिक्षा प्राप्त करने में कठिनाई होती है। अब दूसरी बात है कि अप्रासंगिक है। आधुनिक शिक्षा पद्धति कभी-कभी छात्रों के जीवन के लिए अप्रासंगिक हो जाती हैं। उन्हें ऐसी चीजें सिखाई जाती हैं जो कि जिनका जीवन में कोई उपयोग नहीं होता। तो सकारात्मक प्रभाव क्या है आधुनिक शिक्षा पद्धति के? सबसे पहला है पहला है ज्ञान और कौशल। आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों को ज्ञान और कौशल प्रदान करती है जो उन्हें जीवन में सफल होने के लिए आवश्यक है। अनुशासन। आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों को अनुशासित और समय का पाबंद बनाती है। आत्मविश्वास। आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों को आत्मविश्वास और आत्मसम्मान विकसित करने में मदद करती है। तकनीकी ज्ञान। आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों को तकनीकी ज्ञान और कौशल प्रदान करती है जो कि आज की दुनिया में आवश्यक है। तो निष्कर्ष क्या बनता है कि यह बनता है कि आधुनिक शिक्षा पद्धति में छात्रों की मनोभावनाओं पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह का प्रभाव पड़ता है। शिक्षा पद्धति को छात्रों की मनोभावनाओं को ध्यान में रखते हुए विकसित किया जाना चाहिए। शिक्षा का उद्देश्य केवल ज्ञान और कौशल प्रदान करना नहीं होना चाहिए, बल्कि छात्रों को एक खुशहाल और सफल जीवन जीने के लिए भी तैयार करना चाहिए। अब सुझाव क्या है?
आधुनिक शिक्षा पद्धति को अधिक से अधिक छात्रों के अनुकूल बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? सबसे पहले शिक्षा प्रणाली को छात्रों के व्यक्तिगत आवश्यकताओं और रुचियों के अनुरूप बनाया जाना चाहिए। छात्रों को रचनात्मक और आलोचनात्मक सोच विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। शिक्षा प्रणाली को सभी छात्रों के लिए समान और सुलभ बनाना चाहिए, बनाया जाना चाहिए। शिक्षा को हमारे आम जीवन के लिए प्रासंगिक बनाया जाना चाहिए और यह भी ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि सभी छात्र अलग अलग होते हैं और वे शिक्षा के प्रति अलग अलग तरीके से प्रतिक्रिया करते हैं। इसलिए कहना गलत नहीं होगा कि आधुनिक शिक्षा पद्धति सभी छात्रों के मनोभावनाओं के प्रतिकूल है। तो इस प्रकार ये निबंध समाप्त होता है। यदि आपको ये निबंध लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप आधुनिक शिक्षा पद्धति छात्रों की मनोभावनाओं के प्रतिकूल है, आधुनिक शिक्षा के नकारात्मक प्रभाव क्या पड़ते हैं, इसके सकारात्मक प्रभाव क्या है और आधुनिक शिक्षा पद्धति को अधिक से अधिक छात्रों के अनुकूल किस प्रकार बनाया जा सकता है, इसके लिए कुछ सुझाव यहाँ पर दिए गए हैं। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको अपने विषय व अध्ययन संबंधित और अधिक नोट्स चाहिए तो आप hindikunj डॉट कॉम को विजिट करें, वहाँ पे आपके लिए उपयोगी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई गई है। आशा करता हूँ कि वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। आप इसे अपने दोस्तों और जानने वालों के बीच शेयर कीजिए ताकि इस वीडियो का अधिक से अधिक प्रचार हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।